नमस्ते, मैं हूं सुदीप्ता, masala chai पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज इतने दिनों बाद जो मैं ये वीडियो लेकर आ रही हूँ, इसके सिर्फ दो कारण हैं। पहला आप और दूसरा आपके कमेंट्स, आपके मैसेजेस, आपके मेल्स। ये जो हर बार आप मुझे इतने प्यार से आकर बोलते हो कि बहुत दिन हो गए एक वीडियो लेकर आइए, बस वहीं से मेरा जो मोटिवेशन है, वो जो मेरा प्रोत्साहन है वो बढ़ जाता है और मैं फटाफट तैयार हो जाती हूँ, मेंटली प्रिपेयर हो जाती हूँ कि अब तो एक वीडियो करना ही है क्योंकि कुछ लोग मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। तो जैसा हर साल मैं करती हूँ, साल के अंत में साल की बेस्ट किताबें आपको बताती हूँ, वो किताबें जो मेरे लिए इस साल की बेस्ट किताबें रहीं। इस साल भी वो वीडियो लेकर के मैं आई हूँ, लेकिन इस साल कुछ खास है क्योंकि इस बार मैं आपको सिर्फ उन किताबों के बारे में नहीं बताने वाली जो इस बार की मेरी श्रेष्ठ किताबें रहीं, बल्कि मैं उन किताबों और उन कंटेंट के बारे में बताने वाली हूँ जिसने मेरे 2023 को मेरे जीवन का सबसे शानदार साल बना दिया। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, मेरे जीवन का सबसे खुशनुमा और मैं कहूँगी कि एक पूरा एक ट्रांसफॉर्मेशन ईयर था मेरे लिए, उन किताबों की वजह से और उन कंटेंट या उन चीज़ों की वजह से जिसे मैंने इस साल कंज्यूम किया और जो मेरे जीवन को एक खूबसूरत आकार देने में सफल हो रही हैं। इस साल मैंने वास्तव में अपनी चीज़ों को और ज़्यादा फोकस्ड और ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड किया। यही वो साल है जब मैंने ये पहचाना कि मुझे अपने जीवन के अलग अलग भागों में किस तरह से प्रोग्रेस करना है। मैंने न सिर्फ खुद को बहुत फिल्टर्ड किया, बहुत फोकस्ड किया, बहुत ऑर्गेनाइज्ड किया, बल्कि फिनेंशियल इंडिपेंडेंसी कितनी ज़रूरी है उसको एक बार फिर से रियलाइज़ किया। क्योंकि पहले मैं जॉब में थी, आप मैंने बहुत सारे लोगों को अपने वीडियो में बताया है, अगर आपने देखा होगा तो जानते होंगे और अगर नहीं देखा है तो फिर से बता देती हूँ कि मैं रेडियो में थी, मैं बहुत सारे मैंने काम किए और फिर मैंने अपना पैशन फॉलो किया और फिर बहुत सारे लाइफ शिफ्टिंग इवेंट हुए, शादी, बच्चा, बहुत सारी चीज़ें आप जानते हैं। और अब 2023 में आकर मुझे लगा कि अभी थोड़ा सा ठहरना है और अब ये देखना है कि हम फिनेंशियली कितना ग्रोथ कर रहे हैं, इमोशनली, मेंटल जो वेलबींग है वो कितना अच्छा जा रहा है, हेल्थ पे हम कितना ध्यान रख रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों पर इस साल मैंने फोकस किया, वीडियो कम बनाए, अपस्किल खुद को ज़्यादा किया, अपग्रेड किया, नए कोर्सेज किए, कंटेंट राइटिंग और कॉपी राइटिंग में कदम रखा। और ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि मैंने इस साल जहाँ भी अप्लाई किया हर जगह सेलेक्ट हुई और अपनी मुँह मांगी सैलरी पर सेलेक्ट हुई। अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश मैं ज्वाइन नहीं कर पाई क्योंकि 8-9 घंटे देना कैवल्य के साथ मुनासिब नहीं हो पा रहा था। सो मैंने फ्रीलांसिंग को चुना और अभी मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ, इसके बारे में भी आपको बताऊँगी।
तो ये पूरी एक जर्नी रही इस साल की, और इस जर्नी में मेरी सहायता, मेरी मदद किन किताबों ने, कैसे कंटेंट ने और कैसे कोर्सेज ने की, वो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ। पहली किताब जो इस साल की 2023 की मेरे लिए श्रेष्ठ किताब साबित हुई, उसका नाम है मोस्ट वांटेड ज़िंदगी। ये मैंने किंडल पर पढ़ी थी। मोस्ट वांटेड ज़िंदगी के लेखक हैं गौरव उपाध्याय, और उन्होंने एक मोटिवेशनल किताब है, लेकिन मैंने अभी तक, आज तक इतनी आसान भाषा में और इतनी सरलता से किसी को मोटिवेट करते हुए नहीं सुना या नहीं पढ़ा जैसा मैंने मोस्ट वांटेड ज़िंदगी में पढ़ा। तो गौरव ने उसमें एक कहानी सा फ्लो दिया हुआ है उस मोटिवेशनल किताब में, और वो आपको बताते हैं कि आपके जीवन में जितनी भी निराशाएं हैं, नाउम्मीदियां हैं, जितने भी डर हैं, शंकाएं हैं, खौफ हैं, उनका कोई अधिकार नहीं है कि वो आपको जीवन जीने से रोक दे। और ये किताब, इसकी सबसे बड़ी ख़ास बात कि ये सिर्फ आपको प्रीच नहीं करती, आपको सिखाती नहीं है, उपदेश नहीं देती है, आपका हाथ थामती है और आपके साथ साथ ही आगे बढ़ती है। मेरे ख्याल से हर मोटिवेशनल किताब को या हर मोटिवेशनल स्पीकर को ऐसा ही होना चाहिए। ये झूठ मूठ की प्रेरणा नहीं भरती, उत्साह नहीं भरती, आप जो है पहले आपको स्वीकारती है और फिर धीरे धीरे आपको अपने जीवन में आगे लेकर जाती है। आप और इवॉल्व होते जाते हो जैसे जैसे आप ये किताब पढ़ते जाते हो। दूसरी किताब जो इस साल की मेरी बेस्ट बुक रही वो है मैजिक। इसका हिंदी अनुवाद जादू, रोंडा बर्न की किताब है। आप सब जानते होंगे इसके बारे में। ग्रेटिट्यूड के बारे में भी सब जानते हैं। ग्रेटिट्यूड व्यक्त करना यानी कृतज्ञता व्यक्त करना कितना आवश्यक है ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन कृतज्ञता व्यक्त करने का तरीका क्या हो, एक ऐसा तरीका जो हमारे जीवन को वाकई जादू से बदल दे, वो तरीका ये किताब सिखाती है, जादू। इसमें 21 अध्याय हैं और हर अध्याय आपको हर दिन के लिए एक प्रैक्टिस बताता है जिसे आप अपने जीवन में अपनाते हो और अपने जीवन को कृतज्ञता की ताकत से जादू से बदलता हुआ देखते हो। अब आप मुझसे पूछेंगे कि आपने कितना देखा, तो मैंने अभी इंट्रो में बता ही दिया है कि मेरा ये साल कितना खूबसूरत रहा और उसको खूबसूरत बनाने में इस किताब की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है और ये वाकई काम करती है। जादू के बाद मैं जिस किताब का नाम लेना चाहूँगी उसे मैंने अभी भी उठाया और पढ़ रही हूँ। पेंगुइन पब्लिकेशन से आई है ये किताब। सदगुरु की लिखी हुई कर्मा का हिंदी अनुवाद है कर्म। तो ये जो कर्म है, एक योगी के मार्गदर्शन में रचें अपना भाग्य, जिसकी ये टैगलाइन लिखी हुई है। सदगुरु के बारे में बताने की तो मुझे ज़रूरत नहीं है, सब जानते हैं।
कर्म को लेकर के बहुत सारी धारणाएं और बहुत सारे मिसकंसेप्शन हैं। जैसे एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन ये है कि हम हमेशा ये सोचते हैं कि जो अच्छा काम करता है उसे अच्छा रिजल्ट मिलता है और जो बुरा काम करता है उसको उसका बुरा नतीजा मिलता है। और फिर कई बार ये सवाल हमारे सामने आकर खड़ा हो जाता है कि हम बहुत अच्छा करते हैं और कभी मेरे साथ अच्छा नहीं होता, और वो इंसान बहुत बुरा करता है उसके साथ अच्छा हो जाता है। सदगुरु इसी कॉन्सेप्ट को, आपकी इन्हीं कन्फ्यूजन्स को यहाँ दूर करते हैं और वो बताते हैं कि हम प्रतिक्षण काम कर रहे होते हैं, सिर्फ शारीरिक नहीं बल्कि मानसिक, ऊर्जात्मक रूप से और भावनात्मक रूप से भी हम हर पल हर क्षण काम कर रहे होते हैं। तो ये जो सारे काम हैं जो हम मानसिक रूप से करते हैं, जो हम मन में महसूस करते हैं, जो हम ऊर्जात्मक रूप से करते हैं, जो हमारी ऊर्जा हमें महसूस कराती है या जो हमारे इमोशंस हमें कहते हैं करने को, और जो हमारे हाथ पैर कर रहे होते हैं, ये सब हमारे कार्य हैं। जैसे हम विचार बनाते हैं वो भी हमारे कार्य हैं। यानी सदगुरु ये कहते हैं कि कर्म का मतलब है कर्म और यादाश्त दोनों। कर्मों के बिना कोई यादाश्त नहीं है और यादाश्त के बिना कोई कर्म नहीं है। और तब वो बताते हैं कि कैसे आपको आपके कर्मों का नतीजा मिलता है। तो ये एक बहुत ही जटिल सा सिद्धांत है जिसको वो टुकड़ों टुकड़ों में तोड़कर और बहुत ही सहजता से आपको समझाते हैं। बहुत क्लैरिटी मिलती है, बहुत स्पष्टता आती है जीवन में इसको पढ़ते हुए, और इस कॉन्सेप्ट पर भरोसा होना शुरू हो जाता है। अगली किताब जो मैं आपको बताना चाहूँगी इस साल की मेरी श्रेष्ठ किताबों में शामिल है, वो है ज़िंदगी ज़ीरो माइल। संजय शेफर्ड की लिखी ये किताब जो एक यात्री, एक लड़के और एक सन्यासी की कहानी है जो घूमते हुए एक पथ पर आकर मिल जाते हैं। सन्यासी और लड़के के बीच का जो एक रिश्ता है, दोनों ही जीवन को लेकर के तमाम अनसुलझे सवालों से घिरे हुए हैं। किताब आपको न सिर्फ इनकी यात्राओं के बारे में बताती है, बल्कि इनकी यात्राओं के ज़रिए वो आपको जीवन की उन यात्राओं पर ले जाती है जो अनवरत हमारे हृदय में, हमारे मन में चल रहे होते हैं। जीवन क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, हम क्यों भटक रहे हैं और भटकना क्यों ज़रूरी है, इन चीज़ों पर ये किताब चर्चा करती है। फिक्शन के फॉर्म में लिखा है संजय जी ने इस किताब को, लेकिन आपके बहुत सारे सवालों का जवाब ये किताब देती है। अब जो अगली किताब मैं बताने वाली हूँ इस साल की श्रेष्ठ किताब में है, वो है जयंती रंगनाथन की लिखी मैम राजी। अभी आप कहेंगे कि मैम राजी ने ऐसा क्या ऐड किया मेरे जीवन में या कौन सी वैल्यू ऐड की, क्योंकि ये देखकर लग रही होगी कि एक फिक्शन है। ये बिल्कुल एक फिक्शन है, एक छोटे से शहर की कहानी है भिलाई की, जहाँ एक छोटी सी सरकारी नौकरी पर काम करने गया युवक वहाँ की औरतों की जो पॉलिटिक्स होती है उसके बीच में फंस जाता है। अब ये कहानी है, एक फिक्शन है, और इसने जो मेरे जीवन में ऐड किया वो मैं आपको बताना चाहती हूँ। बहुत इंटरेस्टिंग है, सुनिएगा। तो एक साहित्य और एक सामान्य तौर से जो एक कथा होती है उनके बीच में एक अंतर होता है। किसी कहानी को साहित्य कौन बनाता है? तीन चीज़ें होती हैं। एक तो साहित्य का उद्देश्य बहुत व्यापक और विस्तृत होता है, वो कई सारी चीज़ें लेकर आगे बढ़ता है। दूसरा, साहित्य अपनी पृष्ठभूमि की जो संस्कृति है, जो सभ्यता है, जो भाषा संस्कार हैं, उस पर अपनी अच्छी पकड़ रखता है। दूसरा, साहित्य आपको कुछ सिखा कर जाता है, एक संदेश देकर जाता है। और हर साहित्य का, चाहे वो कथा रूप में हो या उपन्यास के रूप में हो, एक उद्देश्य होता है जो मनुष्य को मनुष्य बनाता है। भिलाई की छोटी सी जगह का जो जनजीवन है, जो वहाँ के लोग हैं, जो उनकी भाषा का संस्कार है, उसकी खुशबू ये मेरे तक लेकर आई। बल्कि इसके साथ ही साथ इस किताब ने मुझे बताया कि सोसाइटी और एक जजमेंटल सोसाइटी के बीच का फ़र्क क्या होता है और उन दोनों को देखने का एक स्पष्ट दृष्टिकोण आप कैसे विकसित कर सकते हो। चलिए, अब तो हो गई किताबों की बात। अब मैं आपको कुछ ऐसे कंटेंट के बारे में बताना चाहती हूँ जो इस साल मैंने कंज्यूम किए कोर्सेज़ के रूप में, वीडियो फॉर्म के रूप में, और मैंने अपने जीवन को बहुत तेज़ी से बदलता हुआ देखा। तो सबसे पहले तो मैंने एक डिजिटल कॉपी राइटिंग के कोर्सेज़ किए, खुद को अपग्रेड किया, कंटेंट राइटिंग शुरू की जो मुझे पहले से भी आती थी और मैंने थोड़ा सा पॉलिश की स्किल, और फिर उसके बाद मुझे प्रोजेक्ट्स मिलने लगे, मैं काम करने लगी। तो यूडेमी पर इससे रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज मुझे मिले। कॉपी राइटिंग और कंटेंट राइटिंग पर अगर आप भी कुछ सीखना या पढ़ना चाहते हो तो उन कोर्सेज़ के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और दूसरी चीज़, वीडियो फॉर्म से जो भी मैंने कंज्यूम किया यूट्यूब के ज़रिए, उसमें मैं आपको एक चैनल का नाम बताना चाहूँगी जिसने इस साल बहुत सारे इंसाइट्स चेंज भी किए और बहुत सारी चीज़ें जो है, मुश्किल कॉन्सेप्ट जो है मेरे लिए क्लियर भी किए। वो चैनल है हाइपर क्वेस्ट। विशाल चौरसिया जी वहाँ पर आपको धर्म और दर्शन के बारे में बड़ी अच्छी बातें बताते हैं और उनकी ख़ास बात ये है कि वो बहुत आसान भाषा में मेटाफिज़िक्स, क्वांटम फिज़िक्स और धर्म और दर्शन को अलाइन करते हुए इन जटिल सिद्धांतों की, इन गूढ़ सिद्धांतों की बहुत ही सरलता से टुकड़ों टुकड़ों में व्याख्या करते हैं और इतने आसान उदाहरणों के ज़रिए आपको समझाते हैं कि फिर उनका वीडियो देखने के बाद वो विषय आपके लिए जटिल नहीं रह जाते। इस साल हाइपर क्वेस्ट का एक नया उपक्रम शुरू हुआ है शिक्षणम नाम से।
शिक्षणम आपको ऐसे कोर्सेज ला करके देता है जहां आप भारतीय धर्म और दर्शन से जुड़ी सिद्धांतों को समझ सकते हैं, उन्हें सीख सकते हैं। साथ ही साथ संस्कृत भाषा अगर आप सीखना चाहते हैं तो वो भी शिक्षणम पर आपको मिल जाएगी। एक ऐप है जिसे आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस ऐप पर मैं गई और इस समय मैं वहाँ पर दर्शन पढ़ रही हूँ, सांख्य दर्शन का अध्ययन कर रही हूँ। और मैं आपको बताना चाहूँगी बहुत सारी किताबें हैं, लाइब्रेरीज़ में मौजूद हैं, आपको बहुत सारी किताबें यहाँ मिल जाती हैं पढ़ने के लिए दर्शन पे, लेकिन उनको समझना मुश्किल होता है। तो शिक्षणम पर आप अगर जाते हैं तो बहुत आसान भाषा में आप उन्हें समझना शुरू करते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं, भारतीय दर्शन के तह में जाते हैं और आप वहाँ से ज्ञान का वो मोती निकाल कर ले आते हैं जो आपके जीवन को एक खूबसूरत आकार देने में सक्षम होता है। अब मैं दो क्रिएटर्स के नाम लेना चाहूँगी जिन्होंने इस साल मुझे बहुत कुछ सिखाया। वो दो क्रिएटर्स LinkedIn पर हैं। पहली तो है रोज़ मारिया जॉर्ज। रोज़ साउथ की हैं और उनके कंटेंट से मैंने इस साल स्टोरी टेलिंग के बहुत ही शानदार टिप्स सीखे। रोज़ जैसी स्टोरी टेलर मैंने बहुत कम देखी है, वो एक मतलब अद्भुत स्टोरी टेलर हैं। LinkedIn पर वो एक्टिव हैं, वहाँ पे वो आपको स्टोरी टेलिंग के ज़रिए बताती हैं कि कैसे ब्रांड के लिए स्टोरी टेलिंग की जाती है, कंटेंट लिखा जाता है, कैसे अपनी फ्रीलांसिंग जर्नी वहाँ पे डॉक्यूमेंट करती हैं। ओवरऑल जो रोज़ का प्रोफाइल है उसने LinkedIn पर मुझे चीज़ों को सीखने में और जो कंटेंट राइटिंग और कॉपी राइटिंग मैंने शुरू की है उसको एक सही दिशा देने में बहुत मदद की। अगर आप भी इस दिशा में आगे बढ़ना चाहते हैं तो LinkedIn पर आप उन्हें फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरी क्रिएटर जो LinkedIn पर ही हैं, शुभांगी मदान को मैं रिकमेंड करना चाहूँगी। तो जब मैंने ये सोचा कि अब मुझे कुछ फिनेंशियली इंडिपेंडेंसी के लिए या अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए कुछ करना है, और मैंने देखा कि LinkedIn पर बहुत संभावनाएं हैं और वहाँ फिर शुभांगी से मेरी मुलाकात हुई, उनके कंटेंट मैंने पढ़े। तो शुभांगी का खुद का एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी भी वो चलाती हैं और वो वहाँ आपको अपने पोस्ट के ज़रिए सिखाती हैं कि कंटेंट कैसे लिखे जाते हैं, डील्स कैसे क्रैक की जानी चाहिए क्लाइंट्स के साथ, और इसके जो भी टिपिकल कॉन्सेप्ट होते हैं उनको वो छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक करके समझाने में एक्सपर्टीज़ रखती हैं। तो शुभांगी के कंटेंट से मुझे बहुत मदद मिली, उनके कंसल्टेशन कॉल से मुझे बहुत मदद मिली। आप भी चाहें तो LinkedIn पर उन्हें फॉलो कर सकते हैं। LinkedIn पर मेरा खुद का भी प्रोफाइल है, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर आपको मेरे बहुत सारे नए नए कंटेंट पढ़ने को मिलेंगे, तस्वीरें मिलेंगी, वो भी वहाँ पर आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। इसके अलावा अगर अभी तक आपने मुझे instagram पर फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिए, वहाँ भी कुछ कुछ कंटेंट मैं डालती रहती हूँ। तो इसी उम्मीद के साथ कि आने वाला नया साल आपको नई प्रेरणा से भर दे और आपके सारे संकल्प पूरे कर दे, मैं इस वीडियो को यहाँ ख़त्म करती हूँ। अपने लिए यही कोशिश है कि नए साल में और ज़्यादा वीडियोस लाऊं, और प्रभावी कंटेंट आपके लिए लेकर आऊँ, ताकि आपके जीवन में भी कोई वैल्यू ऐड हो और आप इसी तरह सीखते हुए आगे बढ़ते रहें। चलती हूँ, खूब सारी किताबें पढ़ते रहिएगा और खुश रहिएगा। Tata, bye bye.